आदमी।
मुड़ जाते मुड़ जाते।
हाँ मैं क्या नहीं करना चाहता हूँ, मतलब तमीज़ से ज़रा, vlogging चल रही है यहाँ पे, कायदे से रहो। कोई नहीं गाइज, अब मेरा मैनेजर है, क्या नाम है इसके चैनल का,
चल रवि। ये बात थोड़ी सी शराब जैसी लगती है कि daily vlogging करेगा भाई तू, किसी की मौत पे भी vlogging करनी पड़ेगी। सुबह से बिल्कुल भी मूड नहीं था, मतलब कैमरा उठाने का ही मन नहीं कर रहा था। इतना सैड मोमेंट है, मतलब इतना ज़्यादा शौक में हूँ मैं कि मेरी समझ नहीं आ रहा है। और अभी भी मैं कैमरा पकड़ रहा हूँ तो मुझे मतलब मेरी आत्मा इजाज़त नहीं दे रही है, कह सकते हैं। तो फिलहाल एक वीडियो शूट करने जा रहा हूँ ऐड के लिए, काम है, दुनिया है, चलती रहेगी। थोड़ा दूर जाइए। फिलहाल के लिए ये लोकेशन, यहीं भी शूट करेंगे। रेडी? अब बंद कर दो इसको।
ये दो बहुत बड़े एक्टर्स हमारे साथ काम कर रहे हैं। दो का तो नहीं पता, पर एक तो है जो बुलेट में बैठा लड़का है, जो लगता हल्के, हाँ भाभी कलाकार, भाभी थोड़ा कपड़े वपड़े चेंज करा तो भाभी भी लगेगा।
भाभी कलाकार, इसको भाभी लगता है, ये भाभी कलाकार नहीं है, भाभी कलाकार है।
हाँ हमें जब भाभी, जब भी पीकू ने आपने ब्लॉग में सुना होगा, भाभी कलाकार नहीं भाभी कलाकार। ये हमारा कैमियो है इनकी वीडियो में, देखो हम पीछे से अगर आ गए हैं, खत्म हो गया शूट लगता है। नहीं करना चाहता हूँ, मतलब तमीज़ से ज़रा, vlogging चल रही है यहाँ पे, कायदे से रहो। कोई नहीं गाइज, अब मेरा मैनेजर है, क्या नाम है इसके चैनल का, पीकू, हाँ Priyank arya vlogs जो है वो मैंने अपने मैनेजर को दे रखा है चलाने को, पहले मेरा ही तो हमारा कुछ काम नहीं होता, बैटरी ख़त्म करनी होती है गिम्बल की, हमारा मेन काम ये है, ताकि क्या है ना स्ट्रगल बढ़े, आदमी को समझ में आए कि भाई कितने कम रिसोर्सेज में कितना बढ़िया काम करा जा सकता है।
Priyank arya vlogs करा जा सकता है,
हम बैटरी ख़त्म कर देते हैं तो उसको फिर जैसे 2 मिनट की फुटेज रह गई, अब उसको टाइम लैप्स निकालना है तो अब करें ना, 100% बैटरी में फुल फुटेज में तो कर देगा कोई भी।
करके दिखाए ना। हाँ।
भाई साहब 2% बैटरी में 2% मेमोरी रह रखी हो, 2% मेमोरी 2 MB की मेमोरी नहीं, 100 MB की, हाँ 2 मिनट की मेमोरी, सॉरी से काट देना बीच वाले को।
दो मिनट की मेमोरी।
तब करे ना vlogging करे। एक वो बनाया व्लॉगर नीरज नेगी, उसके वीडियो में जो व्यूज़ आ गए वो इसलिए आ गए क्योंकि मेरे फ़ोन से उसने वीडियो बनाई थी। मैं अपने ब्रांचेस खोल रहा हूँ, एक हो गया Priyank arya vlogs, एक हो गया नीरज नेगी vlogs. हमारे पास एडिटर, मिक्सचर ग्राइंडर सब कुछ है हमारे पास। Priyank Arya, he is a one man army and sometimes one woman army too, you know what I mean.
Priyanka
Almost everyone is there. Artists में जो एक जुड़े रहने की कला है वो है यहाँ पर। सारे लोग खड़े हैं, मतलब कहीं शूट हो रहा होता है तो everyone is bound to be there, तो वो बहुत काबिल तारीफ बात है। बहरहाल शूट निपटा या नहीं निपटा वो उससे क्या ही करेंगे आप। और अब यहाँ से निकल रहे हैं। मतलब एक फ़ैन के तौर पर बड़ा ही चीटेड सा फील होता है। ऐसा लगता है यार कि इसी दिन के लिए मोहब्बत की थी इनसे हमने। एक 28 साल का लड़का किसी ने इतनी आसानी से मार दिया। बहरहाल कल से किसी भी काम में मन तो लग नहीं रहा है। मतलब हम फैंडम के बारे में बात करें तो मुझे कई लोगों ने फ़ोन करके पर्सनली पूछा कि भाई ठीक, तू ठीक है ना।
लो आप लो।
आ गया
आप कब आए तुम?
मैं अभी अभी आया बस।
तुम होती रे
खोल के देखो, इसमें आइसक्रीम है। ये तो कल परसों वाला डब्बा है, इसमें आइसक्रीम नहीं है।
है बताओ
रुक जाओ, अरे रुको मैं खोल के देखा था।
हाँ
आपने मुझे उल्लू बनाया।
हाँ अभी मैं दीदी ना दीदी।
वो पूछ रही है इसको दे दूं? भाभी से पूछ के दोगे क्या मुझे बिस्कुट? भाभी हाँ बोल दो प्लीज। बात दरअसल ऐसी है, मुंबई में जब मैं रह रहा था और पहली बार लगा कि हाँ जिम को सीरियस लेना चाहिए। जिम के लिए जो मोटिवेशन मुझे किसी भी चीज़ से नहीं मिल पाती थी, तो पहली बार इंट्रोड्यूस हुए थे सिद्धू पाजी, तो इनकी ट्रैक सुन सुन के मैं भी वही दीवाना था जैसे कि पूरी दुनिया हो रही थी। तो मेरे लिए तो पंजाब का मतलब सिद्धू मूसेवाला ही हो गया था। मुंबई में पंजाबी दोस्त बन गए थे जिनके साथ मैं पंजाबी बोलने का ट्राई किया करता था। वो जो जर्नी थी मेरी 2-2.5 साल की, उस दौरान मैं लगातार फ़ोन में इन्हीं के ट्रैक्स हुआ करते थे। मतलब मैं समझा नहीं सकता कि किस कदर कनेक्टेड था मैं। मतलब अगर कोई कुछ भी नहीं सुनता था तो सिद्धू मूसेवाले को तो सुनता ही था। मेरी वाइफ को समझ नहीं आते हैं पंजाबी गाने, पर वो सुनती है। महाराष्ट्र में क्या होता है कि मराठी गाने ज़्यादा सुने जाते हैं। इवन जिम में भी अगर आप बजाओगे तो ज़्यादा से ज़्यादा इंग्लिश बजा लोगे या तो मराठी सॉन्ग्स चलेंगे। बट मैं एक pahadi होकर एक पंजाबी के गाने मराठियों को सुना रहा था। मुझे लगता है पंजाबी इंडस्ट्री कम से कम 3-4 दशक पीछे चली गई है वापस।
अभी जो पॉसिबिलिटी रह गई थी कि आगे उस बंदे ने क्या क्या देना था दुनिया को, वो भी बेकार चला गया। जिस बंदे से आप बहुत ज़्यादा प्यार करते हो ना, आपका उससे मिलने का मन होता है एक बार। आपको बदले में ये नहीं चाहिए कि वो भी आपको जाने, कुछ भी नहीं चाहिए होता है। तो मेरा मन था कि एक बार मिलूँ मैं उससे, उसको बताऊँ कि यार मुझे तेरे गीतों से कितनी मोहब्बत थी, मुझे तुझसे कितनी मोहब्बत थी।
आवाम उसके गीतों के लिए मीरा की तरह वेट करती। मैं तो पूरी दुनिया में लेके घूमता था फ़ोन अपना कि यार सिद्धू का नया ट्रैक आया है। सिद्धू का एक एक मास्टरपीस बंदों के दिल में है। मारने वालों ने तो तुम्हें अमर कर दिया।